आज मैंने बनाया है रबड़ीदार ब्रेड पॉकेट। बहुत ही बढ़िया मिठाई ये बनकर तैयार हुई है और बहुत ही कम समय में। तो चलिए बनाते हैं। पहले मैंने एक कप पानी लिया है और उसी कप से मैंने आधा कप चीनी लिया है। इसका हमको शुगर सिरप बनाना है, चाशनी बनानी है इसको एक तार वाली। इस तरह से देखिए बन के तैयार हो गई है। कुछ ब्रेड के स्लाइस लेनी है, ताज़े ब्रेड होने चाहिए, वो नहीं तो बासी ब्रेड जो होता है ना बहुत ज़्यादा टूटता है। तो इसके लिए हम ताज़े ब्रेड ही लेंगे और इसको हम बेलने, बेल लेंगे थोड़ा सा अच्छे से और उसके बाद हम इसको कोने से काट लेंगे। और मैंने ये कुछ भी नहीं, थोड़ा सा पानी लगा दिया है कि किनारे का जो ब्रेड का हिस्सा है ना वो थोड़ा नरम हो जाए और उसको हाथों की मदद से इस तरह से चिपका देंगे। और देखिए हमने बना ली है। और फिर हम एक बाउल में दो बड़े चम्मच दूध का पाउडर लेंगे और एक बड़े चम्मच कोकोनट पाउडर है। और मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हुए हैं, काजू, बादाम, पिस्ता को इस तरह से लंबे लंबे करके कट कर लिया है। और फिर हम इसमें डाल रहे हैं कंडेंस मिल्क। ये देखिए, ये घर का बनाया हुआ मिल्क मेड जैसे मार्केट में आता है ना, उसी तरह से मैंने इसको घर में बनाया था। इसको हम डालकर थोड़ा मिक्स कर लेंगे, अलग से शुगर डालने की ज़रूरत नहीं है। और फिर हम एक पैन में तेल गरम कर लेंगे और जितने भी हमने ब्रेड के स्लाइस इस तरह से पॉकेट बनाकर तैयार किए हैं ना, उसको हम फ्राई कर लेंगे। और देखिए कितना बढ़िया, बहुत ही जल्दी तैयार हो जाता है, फ्राई बहुत जल्दी होता है, इसलिए फटाफट मीडियम फ्लेम पर इसको फ्राई कर लेंगे। और देखिए हमारा जो पॉकेट है, ब्रेड पॉकेट बनकर तैयार हो गया है। और इसको अब हम चाशनी में डालेंगे। चाशनी में डालकर इसको हम छोड़ेंगे नहीं, बस डिप करना है और निकालना है। और इसको बाकी को भी ब्रेड पॉकेट जो है उसको भी हम मैंने फ्राई करके निकाल लिया है। और देखिए जो चाशनी से हम ब्रेड का पॉकेट जो है ना हम निकाल लेते हैं, बहुत ज़्यादा देर इसको नहीं रखना है। और देखिए हमारा ये तैयार हो चुका है। अब इसमें जो हमने रबड़ी बना कर रखी हुई थी ना, उसको हम सारे पॉकेट में डाल देंगे। और देखिए कम समय में बहुत ही बढ़िया और मज़ेदार मिठाई बनकर तैयार हो गई है। आप भी इस होली बनाकर ज़रूर ट्राई करें। और मेरी इस रेसिपी आपको पसंद आई तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और कमेंट भी करें।